हम सबने कभी ना कभी अपने फ़ोन के Ai जैसे कि Google assistant या Siri से बात किया ही होगा, पर कई बार हमें उनके साथ कन्वर्सेशन नेचुरल नहीं लगता। यहीं पर अलग हो जाता है chatGPT. chatGPT एक Ai चैटबॉट है जो कि OPEN AI के द्वारा डेवलप किया गया है। पहले जान लेते हैं OPEN AI के बारे में। OPEN AI एक artificial intelligence रिसर्च कंपनी है जिनका गोल है artificial intelligence को ह्यूमैनिटी के बेनिफिट के लिए लाना। OPEN AI में बड़े बड़े कंपनीज और पर्सनैलिटीज इन्वॉल्व हैं, जैसे कि इलॉन मस्क, माइक्रोसॉफ्ट, इन्फोसिस जो कि एक इंडियन आईटी कंपनी है इत्यादि। अब समझते हैं chatGPT को। chatGPT एक ऑटोमेटेड कन्वर्सेशन Ai चैटबॉट है जो कि बिल्कुल एक ह्यूमन की तरह अपने यूजर से इंटरेक्शन करता है और इससे किसी भी तरह का कन्वर्सेशन किया जा सकता है। पर GOOGL और Siri के जैसा ये बोलकर नहीं बल्कि राइटिंग के द्वारा आपके साथ कन्वर्सेशन करता है। chatGPT में सबसे इंटरेस्टिंग फीचर है क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट, जिसमें आप दुनिया भर के क्वेश्चन इससे पूछ सकते हैं और chatGPT आपको इन क्वेश्चंस का आंसर देगा। अगर हम ह्यूमन मशीन इंटरेक्शन के रिसर्च की हिस्ट्री पर बात करें तो ये इस पे काम 1965 से ही शुरू हो गया था। तब से कई सारी CHATBOTS को बनाया गया, पर 1995 में चैटबॉट एलिस इंट्रोड्यूस हुआ। ये पहला ऐसा चैटबॉट था जो ह्यूमन इनपुट्स को समझ सकता था और एलिस ने नींव रखा आगे आने वाले कई CHATBOTS Ai का। फिर 2011 में एप्पल ने Siri लॉन्च किया, जिसने Ai की मार्केट को पूरा तरीका से डिसरप्ट कर दिया। फिर एक एक करके सारे बड़े ब्रांड्स अपने चैटबॉट जैसे कि GOOGL का GOOGL नाउ, अमेजन का एलेक्सा लॉन्च करने लगे। कंपनीज चैटबॉट पे इतनी इंटरेस्टेड इसीलिए होती है क्योंकि CHATBOTS किसी भी कंपनी का सर्विस कॉस्ट को कम कर देता है। CHATBOTS एक साथ मल्टीपल कंज्यूमर के साथ कन्वर्सेशन कर सकता है। वहीं अगर चैटबॉट ना हो तो कंपनीज को बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव हायर करने पड़ेंगे इसी काम को करने के लिए। चैटबॉट कंज्यूमर के डेटा को मॉनिटर और एनालाइज करता है, जिससे कंपनी कंज्यूमर के टेस्ट और प्रेफरेंस को और अच्छे से जान पाती है। चैटबॉट के इतने सारे काम होने से एम्प्लॉयज अपना टाइम और माइंड्स किसी और प्रोडक्टिव काम में लगा सकते हैं, जिससे कंपनी को टाइम का भी बचत होता है। CHATBOTS के इतने सारे फायदे तो हमने जान लिए, पर जब इतने सारे CHATBOTS पहले से ही हैं तो chatGPT का क्या काम? अगर हम बाकी सारे चैटबॉट की बात करें तो उनका इंटरेक्शन ह्यूमन लाइक नहीं होता और वो खुद एग्जिस्टिंग डेटा को एनालाइज करके ही इंटरेक्शन करते हैं। वहीं chatGPT जनरेटिव Ai के वजह से एक पूरा ही न्यू कंटेंट बनाता है, जिससे यूजर्स को एकदम ही अलग आंसर मिलता है। chatGPT में ट्रांसफॉर्मर्स मॉडल को भी यूज किया गया है, जो कि chatGPT को हेल्प करता है किसी भी कंटेक्स्ट को समझने में। उदाहरण के लिए माने तो अगर मैं GOOGL से पूछता हूँ व्हाट इज chatGPT, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये किसी और वेबसाइट के आंसर को दिखा रहा है।
According to Wikipedia, ChatGPT is an artificial intelligence chatbot developed.
पर वही अगर मैं chatgpt से पूछता हूँ उसके खुद के बारे में, तो वो खुद अपने लिए एक आंसर बना के देता है, ना कि किसी और वेबसाइट का आंसर मुझे दिखाता है। अगर chatGPT की यूसेज की बात करें तो आप chatGPT को कन्वर्सेशन करने के लिए यूज कर सकते हैं। आप इसको यूज करके ट्रांसलेशन भी कर सकते हैं। ये सब काम तो GOOGLE से भी हो जाएगा, पर यही chatGPT थोड़ा अलग निकल जाता है। chatGPT का यूज करके आप एडवांस कन्वर्सेशन भी कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर जब आप GOOGL को बोलेंगे किसी भी टॉपिक पर यूट्यूब स्क्रिप्ट बनाने के लिए, जैसा कि मैंने यहाँ पर Google assistant को कहा है chatGPT के ऊपर एक यूट्यूब स्क्रिप्ट बनाने के लिए, यहाँ आप देख सकते हैं कि GOOGL नहीं बना पाया और मुझे chatGPT से रिलेटेड वीडियोस रिफर करने लगा।
Opening YouTube.
वहीं जब मैंने chatGPT को कहा कि खुद के ऊपर एक यूट्यूब वीडियो की स्क्रिप्ट बनाने के लिए, तो उसने मुझे पूरा स्क्रिप्ट बना के दे दिया, जिस कोई एक person with advance brain capacity बता रहा हो। आप इसको लेंदी या शॉर्ट स्क्रिप्ट भी देने को बोल सकते हैं। ये इतना एडवांस है कि आपको ये भी बताता है कि वीडियो में कब क्या दिखाना चाहिए। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये बता रहा है कि कब कैमरा एंकर पर होना चाहिए और कब टॉपिक से रिलेटेड चीजों पर। मैंने इससे क्वेश्चन किया कि chatGPT का फ्यूचर क्या है, तो इसने इसका भी आंसर मुझे दिया कि chatGPT का फ्यूचर बहुत प्रॉमिसिंग है और बहुत सारे रीजंस भी दिए, पर सबसे बेहतरीन रीजन था chatGPT का स्पेशलाइज्ड मॉडल, यानी कि अगर chatGPT को सिर्फ एक स्पेशलाइज्ड इंडस्ट्री के लिए टेलराइज्ड कर दिया जाए तो वो एक्सेप्शनल फायदा देगा। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि एक chatGPT मॉडल को मेडिकल डेटा से इक्विप कर दिया जाए तो वो एक्सट्रीम जियोग्राफिकल लोकेशन पे रहने वाले इंसान को भी एक्यूरेटली मेडिकल डायग्नोसिस दे सकता है। ऐसे ही और भी कई फील्ड में chatGPT को स्पेशलाइज किया जा सकता है, जैसे कि लीगल फील्ड में, टैक्सेशन फील्ड में। पर यह सब तभी हो पाएगा जब हम chatGPT को दूसरे टेक्नोलॉजीज के साथ इंटीग्रेट करेंगे, जैसे कि speech recognition, machine vision, robotics इत्यादि। chatGPT के इतने प्रॉमिसिंग फ्यूचर को तो हमने जान लिया, पर अभी भी एक क्वेश्चन है कि क्या chatGPT GOOGL का एंड कर देगा? तो आंसर है नहीं। GOOGL और chatGPT का कंपैरिजन हम कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि GOOGL एक सर्च इंजन है जो आपको इंटरनेट पे किसी भी इंफॉर्मेशन को फाइंड करने में हेल्प करता है। वहीं ChatGPT realistic conversation and creative writing में हेल्प करता है। तो नहीं, chatGPT GOOGL को एंड नहीं करेगा। मैंने और chatGPT को यूज किया और बहुत एब्सर्ड क्वेश्चंस भी पूछे, जिसमें से मेरा सबसे फेवरेट क्वेश्चन था कि क्या गधा घोड़े की सवारी कर सकता है। एज अ मीम लवर आप समझ सकते हैं कि ऐसा एक क्वेश्चन तो पूछना बनता है।
इसका भी उसने मुझे आंसर दिया, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसपे इसने कहा कि डोंकी हॉर्स की राइडिंग नहीं कर सकता है due to its body shape, और हॉर्स भी डोंकी की राइडिंग नहीं कर सकता है due to its body weight. इससे आप जान सकते हैं कि आंसर देने के चक्कर में यह आपको कैसा भी फैक्ट बता सकता है जो कि इसके लैक ऑफ एक्यूरेसी और लिमिटेशन को दर्शाता है।
इसी से आते हैं chatGPT के लिमिटेशंस के ऊपर। इसके वेबसाइट में ही खुद इसके लिमिटेशन दिया हुआ है, जैसे कि ओकेशनली ये गलत इंफॉर्मेशन जनरेट कर सकता है। कभी-कभी ये हार्मफुल इंस्ट्रक्शंस जैसे कि एक्सप्लोसिव्स बनाना और बायस्ड कंटेंट जैसे कि रेसिज्म को भी प्रोड्यूस कर सकता है। जैसे कि ये एक Ai है और जितना इसे यूज किया जाएगा ये उतना ही अच्छी तरीके से इंटरेक्शन सीखेगा, और क्योंकि ये अभी बहुत नया है तो इस पे अभी भी काम चल रहा है, इसीलिए
आप इसे यूज करते वक्त ध्यान दीजिएगा कि आप इस पे कोई अपना पर्सनल या इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर ना करें। और अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन हार्मफुल लगता है तो आप इसे report भी कर सकते हैं। कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा आपके स्क्रीन के ऊपर, आप देख सकते हैं। लास्ट में क्वेश्चन आता है कि क्या आपको इसको यूज करना चाहिए, तो आंसर है हाँ। आप chatGPT को बहुत ही डिफरेंट तरह से यूज कर सकते हैं, जैसे कि इसको आप स्टडी के लिए यूज कर सकते हैं, इसको आप कन्वर्सेशन करने के लिए यूज कर सकते हैं, आप इससे अजीबोगरीब क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, जैसे कि क्वांटम फिजिक्स को पाँच साल के बच्चों को समझाओ, मेरे पास ये सब इंग्रेडिएंट्स हैं, इससे कोई रेसिपी बताओ। यहाँ तक कि आप इससे पिकअप लाइंस भी सीख सकते हैं। लास्ट बट नॉट लीस्ट, इसको आप कैसे यूज कर सकते हैं। इसको यूज करना बिल्कुल फ्री है, हालांकि इसका पेड वर्जन भी है, पर हम यहाँ फ्री वर्जन की ही बात कर रहे हैं। इसको यूज करने के लिए आपको OPEN AI के वेबसाइट में जाना है, उसके पेज में आपको एक ऑप्शन आएगा ट्राई chatGPT. जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे तो वो आपको chatGPT के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन देगा, जिसको आपको बस नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है और then you are good to go. बस इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए फॉलो करें। तब तक के लिए मैं chatGPT से पिकअप लाइन सीखने जाता हूँ।